Welcome to Abrar Electrical World. Uh, this is the lecture about the discrimination of the protective relays. Now, आपको ये मालूम है कि DISCRIMINATION का मतलब क्या है। DISCRIMINATION का मतलब ये है कि तफरीक करना या एक किस्म के डिफरेंट तरीके से लोगों को डील करना, डिफरेंट तरीके से ट्रीट करना कैटेगरी वाइज। तो ये इसके माने अच्छे भी है, इसके माने बुरे भी हैं। जो DISCRIMINATION कहते हैं कि डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं हमें हमारे कलर की वजह से, कोई कहता है कोई कलर बेस पे कहीं पर DISCRIMINATION है, कोई कहता है कहीं रेस के बेस पे है, कोई कहता है कहीं मज़हब के बेस पे है। तो DISCRIMINATION का मतलब आपको समझ में आ जाना चाहिए। लेकिन POWER SYSTEM में, प्रोटेक्शन में हमें जो है पॉजिटिव वे में भी DISCRIMINATION चाहिए। वो DISCRIMINATION ये है कि अगर तीन चार सब स्टेशंस या लाइंस एक ही सीरीज़ में हैं और उस पर फॉल्ट आता है तो सबसे पहले वहाँ पर ट्रिपिंग होनी चाहिए जो कि ब्रेकर और रिले फॉल्ट के सबसे करीब हो। क्यों? ताकि कम से कम एरिया इफेक्ट हो, ज़्यादा एरिया इफेक्ट ना हो। अगर दूर वाला होगा इसका मतलब है ज़्यादा एरिया इफेक्ट होगा, तो इसका मतलब है DISCRIMINATION हेल्दी वे में यूज़ हो रहा है। अब प्रोटेक्शन स्कीम में DISCRIMINATION कई तरीके से करते हैं। अगर आप किताब देखेंगे तो आपको दो ही तरीके से इसको आमतौर पे मिल जाता है। वो ये कि टाइम के हिसाब से डिस्क्रिमिनेट करते हैं और करंट के मैग्नीट्यूड के हिसाब से भी करते हैं। लेकिन जैसे जैसे प्रोटेक्शन सिस्टम भी डेवलप होता गया है तो अब बहुत तरीक़ों से DISCRIMINATION करते हैं और वो आमतौर पे कोई नई किताब में शायद मिल जाए, लेकिन पुरानी किताबों में तो नहीं मिलता है। बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक की, स्पीड की, रिलायबिलिटी की, डिपेंडेबिलिटी वगैरह, सिक्योरिटी, लेकिन जो DISCRIMINATION है उसको सिर्फ हम कहते हैं कि ये टाइम में और करंट में। तो DISCRIMINATION असल में कई किस्म से होने लगा है बहुत ज़माने से। ज़माने का मतलब है वही मैंने जो एक वीडियो निकाली, अब ऐसा हो गया है, अब नहीं हो गया, चालीस पचास साल से। तो अब वो उसमें डेवलपमेंट होता चला जा रहा है, तब्दीली होती चली जा रही है, एडिशन होता जा रहा है। अब पहली चीज़ तो ये है कि मैग्नीट्यूड के हिसाब से जो है वो DISCRIMINATION कर सकते हैं। जैसे करंट कम है ज़्यादा है तो आप कर सकते हैं, सेट करते हैं। इसी तरह आपको पता है कि वोल्टेज अगर कम है तो कम और ज़्यादा है, ओवर वोल्टेज अंडर वोल्टेज, उस हिसाब से भी DISCRIMINATION कर सकते हैं सेटिंग कर करके। फिर आप पावर फ्लो के हिसाब से भी कर सकते हैं, फिर आप डायरेक्शन के हिसाब से भी कर सकते हैं, फिर आप फेज़ एंगल के हिसाब से भी कर सकते हैं कि फेज़ एंगल को आप रीड कर लें, आप मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ जो है, मैथमेटिक्स है, वेक्टर्स है, और उसके हिसाब से देख लें कि फॉल्ट में क्या एंगल होता है, वोल्टेज और करंट का नॉर्मल लोड में क्या एंगल होता है, उस हिसाब से भी कर सकते हैं।
फिर ये कि लोकेशन के हिसाब से भी होता है, जैसे कि डिस्टेंस रिले कि फॉल्ट को लोकेट करती है और डायरेक्शन भी देखती है, तो वो हो गई कि वो वो ये एक तरीका DISCRIMINATION का हो गया कि लोकेशन ऑफ द फॉल्ट, वो वो भी एक तरीका हो गया कि आप फॉल्ट की लोकेशन के हिसाब से आप डिस्क्रिमिनेट कर दें, यानी रिले ऑपरेट हो और ना हो, ये फैसला कर ले वो रिले खुद ही। फिर इसी तरह जो है वो लोकेशन के अलावा टाइप से भी होने लगा। टाइप से कैसे होने लगा कि आपने पढ़ा है ना single line to ground fault, उसमें ज़ीरो सीक्वेंस कंपोनेंट होता है, उसको फिल्टर आउट करके रिले बना दो, उसको कह दो ज़ीरो सीक्वेंस रिले। फिर आपको ने पता है कि ओपन सर्किट है तो नेगेटिव, उसमें अनबैलेंस भी सिमेट्रिकल कंपोनेंट करें तो नेगेटिव फेज सीक्वेंस भी होता है। आप नेगेटिव फेज सीक्वेंस की भी रिले बना दो कि अनबैलेंस हो तो उसके हिसाब से हो। तो देखा जाए तो ये मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अब यानी तकरीबन आठ दस तरीक़ों से यू कैन DISCRIMINATE। तो ये मैं एक वीडियो निकाल रहा हूँ, लेक्चर छोटी सा चार पाँच मिनट वाला। इसके अंदर मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि DISCRIMINATION पे अगर आप सवाल पूछे हैं तो अब आप वोल्टेज और करंट तक महदूद ना रहें, मैग्नीट्यूड तक ना रहें। मैग्नीट्यूड और टाइम के बाद उसके साथ साथ अब जो है आपको ये सारी चीज़ें भी गिनवानी है कि टाइप ऑफ फॉल्ट से भी कवर हो रहा है, DISCRIMINATION हो रहा है, यानी कि अर्थ फॉल्ट है कि फेस टू फेस फॉल्ट है। तो इसी तरह फॉल्ट कहाँ है उसके हिसाब से हो रहा है, मिसालें आप दे सकते हैं उसकी, zero sequence relay, negative sequence relay. फिर DISCRIMINATION ट्रिप हो ना हो, आपको पता है डिफरेंशियल रिले में हार्मोनिक के एतबार से भी हो रहा, आप हार्मोनिक कंपोनेंट जो है वो कर लें फिल्टर आउट, उसके हिसाब से आप उसको ट्रिप होने दें या ट्रिप ना होने दें, जैसे ट्रांसफार्मर के अंदर। तो इस तरह ये डिफरेंट ये फेज़ एंगल रिएक्टिव पावर के हिसाब से भी होने लगा। एक्टिव पावर रिएक्टिव पावर को चेक करके भी आप रिले के अंदर रिले टाइप या कह सकते हैं DISCRIMINATION पैदा कर सकते हैं। तो ये जो है डीसी कंपोनेंट को भी देख करके आप DISCRIMINATION कर सकते हैं कि डीसी कंपोनेंट किस तरह से कहाँ पर कब ज़्यादा होता है और कब ज़्यादा नहीं होता, उसके हिसाब से भी कर सकते हैं। तो ये DISCRIMINATION में मैं जब अलग अलग वीडियो बनाऊंगा तो आप देखेंगे मैं है तो छः सात आठ टाइप दस टाइप, लेकिन मैं उसके कोशिश करूँगा कि दो या तीन वीडियो में सारी चीज़ें लेक्चर में इंशाल्लाह कवर करूँगा। तो ये आप ये अभी इसलिए मैंने किया है कि आपको एक तमीज़ बांध दूँ, आपके बेसिक नॉलेज आ जाए कि DISCRIMINATION के आपने अब छः सात तरीके बताने हैं, दो तरीके ना बताएं अगर आप चाहे पाकिस्तान में इंटरव्यू दे रहे हैं चाहे पाकिस्तान से बाहर। तो इंशाल्लाह इस पर भी जल्दी वीडियो रिलीज़ होंगी और दुआ करें कि इसमें कामयाबी हो। आपको मैंने बताया सारे बैनर भी मैं ख़ुद बनाता हूँ, ड्राइंगें भी ख़ुद बनाता हूँ ताकि चीटिंग का कंसेप्ट भी ना आए, तो थोड़ा टाइम लग जाता है। लेकिन चूँकि कुछ लोगों ने रिक्वेस्ट की थी कमेंट बॉक्स में, तो मैंने कहा इसको भी शुरू कर दिया जाए। अल्लाह हाफिज़।